चुनावी चंदे की डिटेल्स सार्वजनिक हो जाने के बाद से हर रोज चौंका देने वाली जानकारियां सामने आ रही हैं। बॉन्ड की डिटेल्स से ये भी मालूम चल रहा है कि किन किन कंपनियों की तरफ से इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए कब कब किस राजनीतिक दल को फंडिंग की गई है। इसी कड़ी में चेन्नई सुपर किंग्स का नाम भी इलेक्टोरल बॉन्ड की लिस्ट में शामिल हो गया है। चेन्नई सुपर किंग्स को Chennai Super Kings Cricket Limited नाम की कंपनी चलाती है, जिसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन इंडिया सीमेंट है। इंडियन टीम के पूर्व कप्तान एमएस धोनी आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स के वर्तमान कप्तान हैं। धोनी की टीम का स्वामित्व रखने वाली कंपनी ने तमिलनाडु की अखिल भारतीय अन्ना द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम यानी कि AIADMK को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए पैसा दिया था। एक रिपोर्ट के मुताबिक AIADMK को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए 6 करोड़ 5 लाख रुपए मिले हैं। इसमें से ज्यादातर पैसे Chennai Super Kings Cricket Limited के हैं। Chennai Super Kings Cricket Limited ने 2 दिनों के भीतर AIADMK को 5 करोड़ रुपए की फंडिंग दी है। ये पैसा 2019 में 2 से 4 अप्रैल के बीच ट्रांसफर किया गया। हालांकि इसके बाद पार्टी को चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से कोई आर्थिक मदद यानी कि चुनावी चंदा नहीं दिया गया है। चुनाव आयोग के इलेक्शन एक्सपेंडिचर डिवीजन के सचिव के साथ शेयर की गई जानकारी की बात की जाए तो पार्टी को कोयम्बटूर स्थित लक्ष्मी मशीन वर्कर्स लिमिटेड से 1 करोड़ और चेन्नई के गोपाल श्रीनिवासन से 5 करोड़ रुपए राजनीतिक चंदे के तौर पर मिले थे। इत्तेफाक से पार्टी ने इसी जानकारी को 2 बार यानी कि 2019 में अपने तत्कालीन समन्वयक ओ पन्नीरसेल्वम के जरिए और फिर उसके बाद 2023 में अपने महासचिव एडप्पादी के पलानीस्वामी के जरिए भी दी थी। तमिलनाडु की सत्तारूढ़ पार्टी डीएमके को लेकर भी अहम जानकारी सामने आ रही है। डीएमके को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए 656.6 करोड़ रुपए दिए गए हैं। डीएमके ने बताया कि उस इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए मिले 656 करोड़ की राशि में से 509 करोड़ रुपए future gaming and hotel services के जरिए मिला है। डीएमके को मिले कुल राजनीतिक चंदे में इस कंपनी के डोनेशन की हिस्सेदारी 77% से भी कहीं ज्यादा है। इस कंपनी के मालिक सैंटियागो मार्टिन प्रवर्तन निदेशालय की जांच के दायरे में भी हैं।